यूजर्स, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। Shiba Inu को लेकर बहुत सारे सवाल आपके तरफ से पूछे जा रहे हैं, एक के बाद एक सभी के जवाब इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं, देने वाले हैं। वर्तमान परिदृश्य से देखा जाए तो Shiba Inu 18 के लेवल, 19 के लेवल पर घूम फिर रहा है। इससे ऊपर नीचे, इससे ज़्यादा बढ़त या नीचे की बढ़त नहीं हो रही है। एक अच्छी चीज़ ये है कि मजबूत सपोर्ट लेवल यहाँ पर जो Shiba Inu को मिला है वो यहाँ पर मिल रहा है। अगर आप गौर से देखें, एक महीने में बराबर एक ट्रेड लाइन को Shiba Inu फॉलो करते करते ऊपर की दिशा में जा रहा है। सात दिन के ग्राफ में देखोगे तो यहाँ पर दो बार प्राइस यहाँ यहाँ टूटी है, लेकिन जो सोलह सत्रह का जो लेवल है, इस सत्रह के लेवल से मार्केट टूट नहीं रहा है सात दिन या छः दिन में देखा जाए तो, यानी कि ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पर बनता हुआ दिख रहा है Shiba Inu के लिए। खैर, इन सब बातों का हमारे ऊपर कोई असर नहीं हो रहा है। हमें तो Shiba Inu की प्राइस नहीं बढ़ रही है उसकी चिंता है, क्योंकि देखा जाए तो आज 20 तारीख हो चुकी है, मतलब अक्टूबर से जो एक्सपेक्टेशन था कि अक्टूबर बनेगा, बट यार अक्टूबर तो छोड़ो, अक्टूबर भी वैसा परफॉर्मेंस नहीं कर पाया। तो आखिर रीज़न क्या है, किस कारण से Shiba Inu यहाँ पर जो है डाउन की तरफ जा रहा है या फिर रुका हुआ है, बढ़ नहीं रहा है? तो इसका यहाँ पर हम समग्र विश्लेषण करने वाले हैं, क्या कुछ स्थिति आगामी दिनों में यहाँ पर बनेगी। अगर आप गौर से देखें तो BTC का हाल ही प्रदर्शन यहाँ पर अगर देखें तो अड़सठ हज़ार चार सौ डॉलर के लेवल पर है। यहाँ पर बिटकॉइन में रेगुलर बेस पर एक अच्छी धीरे धीरे ही पोजीशन स्ट्रोंग हो रही है और यहाँ पर BTC रेगुलर बेस पर बढ़ रहा है, लेकिन जैसा कि पता है कि मजबूत रेजिस्टेंस यहाँ पर बना हुआ था सत्तर हज़ार डॉलर का, उस मजबूत रेजिस्टेंस को अभी भी BTC तोड़ नहीं पा रहा है। इन्वेस्टरों को अभी भी डर लग रहा है कि पता नहीं है BTC यहाँ से नीचे टूट जाएगा, और इस डर के कारण ज़्यादा एंट्रियाँ नहीं बन पा रही है मार्केट में। मतलब अभी कोई न्यूज भी नहीं है मार्केट में, उसके बावजूद भी, मतलब नेगेटिव न्यूज नहीं है उसके बावजूद भी बिटकॉइन में वैसी पंप नहीं देखने को मिल रहा है। अगर यहाँ पर BTC एक बार टूट जाता है तो एक बड़े पंप की एक्सपेक्टेशन हम यहाँ पर कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर आप बिटकॉइन का ETF फ्लो देखेंगे, इनफ्लो, तो रेगुलर बेस पर बढ़ रहा है। और अभी एक डेटा आया था ब्लैक रॉक का, जिसमें उन्होंने कहा है कि BTC ETF का पिचहत्तर परसेंट डायरेक्ट इन्वेस्टरों के माध्यम से आ रहा है, इनडायरेक्टली नहीं। तो यहाँ पर एक बात स्ट्रोंग हो रही है कि जो इन्वेस्टर अलग-अलग माध्यम से क्रिप्टो मार्केट, Crypto Currency को जानते हैं, वही ईटीएफ के माध्यम से पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं वाया ब्लैक रॉक और दूसरे ईटीएफ फंड के माध्यम से। तो यहाँ पर स्पष्ट तौर पर यह कहना है कि यहाँ पर अभी एक झिझक से ज़रूर इन्वेस्टरों के मन में चल रही है। उधर अगर हम देखें Shiba Inu के नहीं बढ़ने के पीछे एक रीज़न यहाँ पर और निकल कर आया है। अगर आप टोटल मीम कॉइन का ग्राफ आप गौर से देखेंगे तो यहाँ पर एक चीज़ स्पष्ट नज़र आ रही है। पिछले पंद्रह दिन से या फिर अक्टूबर अक्टूबर का बीस दिन हम माने तो उसमें एक चीज़ गौर से देखोगे तो शुरुआत में हम देखते हैं कि पॉपकेट, नायरो, मोग, केट ऐसे नए नए बेबी डोज कॉइन, ऐसे ऐसे छोटे मीम कॉइन तेजी से बढ़े, ठीक है। इन्होंने अचानक से अनएक्सपेक्टेड रिटर्न दिया जो सौ परसेंट, पचास परसेंट, अस्सी परसेंट का रहा है और कुछ ने तो जैसे नायरो ने तो हजारों परसेंट का रिटर्न दे दिया है। लेकिन हम एक सेकंड स्टेज में, ये फर्स्ट फेज था जो अक्टूबर का आया था, फर्स्ट फेज में ये नए मीम कॉइन तेजी से बढ़े। फिर हम सेकंड फेज देखते हैं इसका। सेकंड फेज में हमने देखा है कि Shiba Inu तेजी से यहाँ पर पॉपुलर हुआ, बजाय पेपे, बोंक और फ्लोकी की तुलना में Shiba तेजी से बढ़ा था। अचानक से Shiba में बहुत तेजी से बाइंग आई थी। फिर वो कुछ दिनों तक चला, मतलब मुश्किल से चौबीस घंटे बहत्तर घंटे ही चला होगा। थर्ड फेज हम देखते हैं और उसमें हम देखते हैं कि डोज कॉइन में अचानक से ग्रोथ आती है अन्य कॉइन की तुलना में। यहाँ पर दूसरे कॉइन ऐसे नहीं बढ़ रहे, उनकी तुलना में डोज कॉइन में बड़ा प्रॉफिट यहाँ पर बन रहा है और ये भी उसी दिशा में आगे की तरफ यहाँ पर बता रहा है, उसी दिशा में बढ़ता हुआ दिख रहा है डोज कॉइन, क्योंकि दूसरे कॉइन में कोई ग्रोथ नहीं है। अब तीसरा फेज या चौथा पांचवा फेज यहाँ पर यह आ रहा है कि अभी हमने नोटिस किया है, कल से ही मैं देख रहा हूँ कि जो ये पॉपकेट है, ब्रीट है, नायरो है और मॉक कॉइन है, इनमें तेजी से गिरावट हो रही है डॉग कॉइन वगैरह में। अचानक से इनमें गिरावट देखने को मिली हमें। ऐसा लगता है कि यहाँ से पैसा शिफ्ट हो रहा है। अब अब ये पैसा शिफ्ट होकर कहाँ जा रहा है? क्या इन दूसरे कॉइन में जा रहा है, लाइक डोज कॉइन, Shiba या बोंक, फ्लोकी, इनमें जा रहा है? क्योंकि कल फ्लोकी भी तेरह परसेंट इंक्रीज हो गया था, उससे पहले डोज कॉइन तो अट्ठाईस परसेंट बढ़ ही गया है सात दिनों में। Shiba में भी लगभग लगभग एक तरीके से इन्वेस्ट आ ही रहा है और पेपे और बोंक में भी इन्वेस्टमेंट आया है। यानी कि क्या पॉपकेट, ब्रीट इनमें से पैसा निकल कर इधर शिफ्ट हो रहा है? मतलब बड़ा ही कंफ्यूजन वाला मामला क्रिएट हो रहा है। इन्वेस्टरों को यहाँ पर बड़ी ही सावधानी से आगे बढ़ने की ज़रूरत है। हालांकि मैं यहाँ पर एक चीज़ गौर करवाऊँ, मेरे पोर्टफोलियो में इन सभी घटनाओं का ज़्यादा असर नहीं देखने को मिला। एक हफ्ते पहले भी मैंने जब पोर्टफोलियो मेरा चेक किया था तो वही प्रॉफिट मेरा बन रहा था बारह परसेंट के आसपास।
और अभी भी देख रहा हूँ तो वही बारह परसेंट प्रॉफिट है। मैंने देखा है कि कुछ कॉइन उस टाइम दूसरे बढ़ रहे थे, अब दूसरे बढ़ रहे हैं, क्योंकि मैंने अपने पोर्टफोलियो में लगभग कम से कम इकतीस कॉइन रखे हैं। और मैंने यहाँ पर एक चीज़ अच्छी देखी है मेरे पोर्टफोलियो में कि यार पहले 12 परसेंट प्रॉफिट ही मिल रहा था क्योंकि दूसरे कॉइन बढ़ रहे थे और दूसरे कॉइन घट रहे थे। अब क्या हो रहा है, जो जो घट रहे थे वो अब बढ़ रहे हैं और जो बढ़ रहे थे वो घट रहे हैं, यानी कि कुल मिला के मेरे पोर्टफोलियो पर ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ज़्यादा इस चीज़ का असर नहीं हो रहा है। ज़्यादा कॉइन रखने की ये खासियत होती है। मैं समझाने का प्रयास ये कर रहा हूँ कि आपके पोर्टफोलियो में भी इसी टाइप से होना चाहिए। देखिए, Shiba से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखो, पता नहीं है क्रिप्टो मार्केट में इस बुल रन में Shiba Inu बढ़े नहीं बढ़े, लेकिन उतना ही एक्सपेक्टेशन पॉपकेट, ब्रीट, नायरो से भी मत रखो, पता नहीं है ये फिर से गच्चा दे जाए या बढ़े नहीं बढ़े। तो हमें हमारे अब देखो डोज कॉइन को हम हल्का ले रहे थे, डोज कॉइन सत्ताईस अट्ठाईस परसेंट बढ़ गया दो चार दिनों में। तो कहने का मतलब Shiba को भी उतनी ही प्रायोरिटी दो जितना पेपे, बोंक, फ्लोकी और डोज कॉइन को दे रहे हो। कुल मिला के एक बड़े क्रिप्टो एक्सपर्ट की बात मैंने कुछ दिन पहले आपको बताई थी, मुझे काफ़ी प्रभावित किया था उनकी बात ने। उन्होंने ये कहा था कि मैं Shiba या बोंक की बात नहीं करता, फ्लोकी की बात नहीं करता, मैं मीम कॉइन की बात करता हूँ। जब मैं मीम कॉइन की बात करता हूं तो उसमें Shiba, Pepe, Floki, Bonk, Doge सब आ जाते हैं। तो यहाँ पर आप दो कैटेगरी बना सकते हैं, एक डोज, Shiba, पेपे, डॉग, बोंक, फ्लोकी, इन ऊपर के छह कॉइन की। सेकंड कैटेगरी बना सकते हैं पॉपकेट, ब्रीट, नायरो, मोग, केट, बेबी डोज, बुक, ऐसे कई कॉइन की। तो ये नए कॉइन हो गए, ये पुराने हो गए। अब पुराने छः कॉइन में आप एक जैसा इन्वेस्ट करके रख लीजिए, क्योंकि पता नहीं कौन सा कब आगे बढ़ जाए। अभी तीन अट्ठारह दिन की घटनाएं मैंने सब आपके सामने पेश कर दी है कि भैया कभी ये बढ़ रहा है, कभी वो घट रहा है, कभी ये इसमें आधा ज़्यादा इन्वेस्ट आ रहा है, कभी उसमें कम आ रहा है। तो ये एक विचित्र वाली बात हो रही है और इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल है कि कौन सा ज़्यादा पंप करेगा। अगर सभी में इन्वेस्ट है तो ज़्यादा बेटर है यार, रिस्क लेने के बजाय। और सेकंड फेज़ में आप इन नए कॉइन में इन्वेस्ट कर दो कि अगर ये घटे या बढ़े तो भी हमें फ़ायदा है। और यही एक सही पोर्टफोलियो हमारा रहेगा मेरे हिसाब से, क्योंकि Shiba Inu से भी एक्सपेक्टेशन ज़्यादा नहीं कर सकता। अभी देखो, हालांकि उसमें 11 मिलियन Shiba टोकन बर्न हुए हैं, 367% स्पाइक हुआ है बर्न रेट, लेकिन देखिए ऊँट के मुंह में जीरे के बराबर है। यहाँ पर इतनी बड़ी मात्रा में यहाँ पर जो है डेटा निकल कर आया था, ट्विटर पर बताया था इसके बारे में जानकारी, लेकिन फिर भी यार भले दो बार में इतने बड़े ट्रांजेक्शन यहाँ पर बर्निंग के लिए भेजे, लेकिन कोई खास फर्क नहीं मिल रहा है। मार्केट सेंटिमेंट भी अभी कोई प्राइस एक्शन के मोड में नहीं है Shiba Inu का, तो इसलिए ज़्यादा उम्मीद करना बेमानी रहेगी। हालांकि लूसी अभी आई थी, उन्होंने 400% की रैली का बोला, लेकिन ज़्यादा कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। जब हमारा बुल रन के विषय में सोचना है तो फिर Shiba को थोड़ा सा कम आंकते हुए मैंने जो बताया ना प्लान, ये प्लान करिए। लेकिन अगर पाँच साल सात साल का प्लान लेके चलना है तो फिर Shiba Inu बेटर है, उसके साथ आप जाइए लॉन्ग टर्म विजन के साथ। ये क्लियरिफाई, क्लियरिफिकेशन आपके माइंड में होना चाहिए स्पष्ट तौर पर। तो ये एक डायरेक्शन आपको दिया होगा कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। वीडियो समझ में ना आया दोबारा देखिए और यही स्ट्रेटजी अपनाइए, काफ़ी बड़ा प्रॉफिट आपको बनेगा। बुल रन भी जल्दी ही नज़दीक आने वाला है। मिलते हैं नए वीडियो में। नमस्कार। चैनल पर पहली बार आए हैं, अपडेट पाना है, सब्सक्राइब कर सकते हैं।